नमस्कार, welcome to Filmy Shankar channel. आज पेश कर रहे हैं बॉलीवुड की अभिनेत्री परवीन बॉबी की फिल्मी biography. जानिए। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की मोस्ट स्टाइलिश और बोल्ड actress परवीन बॉबी हमेशा फैंस के दिलों में जिंदा रहेगी। अभिनेत्री ने जितनी शोहरत कमाई उतना ही विवादों से भी जुड़ी रही। 4 अप्रैल 1950 को गुजरात के जूनागढ़ में जन्मी परवीन बॉबी ने 70 और 80 के दशक में फिल्मी दुनिया में अपनी खूबसूरती और स्टाइल से तहलका मचा दिया था। परवीन बॉबी अपने ज़माने की बेहद बोल्ड और टॉप actress में गिनी जाती थी। सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ती परवीन बॉबी ने जितनी शोहरत देखी, अंत समय में उन्होंने उतना अकेलापन भी झेला। परवीन बॉबी भले ही आज इस दुनिया में न हो, लेकिन उनके फैंस आज भी उन्हें उतना ही चाहते हैं। परवीन बॉबी अपने माता पिता की इकलौती संतान थी। अभिनेत्री का जन्म उनके माता पिता की शादी के 14 साल बाद हुआ था। उनके पिता वली मोहम्मद खान बॉबी जूनागढ़ नवाब के प्रशासक थे और उनकी माँ का नाम जमाल बख्ते बॉबी था। परवीन बॉबी ने अपने पिता को पाँच साल की छोटी उम्र में खो दिया था। एजुकेशन की बात करें तो अभिनेत्री ने अपनी पढ़ाई अहमदाबाद के माउंट कार्मेल हाई स्कूल से की। इसके बाद उन्होंने अहमदाबाद में सेंट जेवियर्स कॉलेज में दाखिला लिया, जहां से उन्होंने इंग्लिश लिटरेचर में ग्रेजुएशन किया। परवीन बॉबी ने बॉलीवुड में अपने करियर की शुरुआत 1973 में आई फिल्म चरित्र से की थी। इसके बाद उन्हें मजबूर, दीवार, अमर अकबर एंथोनी, काला पत्थर, सुहाग, क्रांति, कालिया, शान, the burning train, नमक हलाल, रजिया सुल्तान और इरादा जैसी कई हिट फिल्मों में काम किया। सुपरहिट फिल्में देने के अलावा परवीन बॉबी उन्नीस सौ छिहत्तर में बॉलीवुड की पहली अभिनेत्री बनी जिन्हें टाइम मैगजीन के कवर पर, पर आने का मौका मिला। साल 1988 में आई आकर्षण परवीन बॉबी की आखिरी रिलीज फिल्म थी। उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री को उस वक्त अलविदा कह दिया जब वो बॉलीवुड की टॉप actress में गिनी जाती थी। फिल्मी दुनिया छोड़ने के बाद वो अध्यात्म की खोज में निकल गई और कई देशों की सैर की। कुछ समय बाद अभिनेत्री को लेकर ये बात सामने आई कि उन्हें पैरानॉइड सिनोफिजिया नाम की बीमारी है, जिसकी वजह से उनकी मानसिक स्थिति बिगड़ गई। हालांकि परवीन बॉबी ने इस बात को कभी भी स्वीकार नहीं किया। परवीन बॉबी ने करियर से ज़्यादा अपनी पर्सनल लाइफ की वजह से सुर्खियां बटोरी। actress का नाम उस दौर के कई बड़े सेलिब्रिटी से जुड़ा। परवीन बॉबी के चाहने वालों की लिस्ट में कबीर बेदी, महेश भट्ट और डैनी डेंजोक्का जैसे स्टार शामिल हैं। इनमें कबीर बेदी और महेश भट्ट संग उनके रिश्ते ने सबसे ज़्यादा सुर्खियां बटोरी। दोनों के रिश्तों में एक वक्त ऐसा आया जब शादीशुदा कबीर बेदी ने actress के लिए अपनी पत्नी तक को छोड़ने का फैसला कर लिया था। एक्टर ने परवीन संग अपने रिश्ते का खुलासा अपनी biography stories I must tell The emotional life of the actor में भी किया है। परवीन बॉबी ने ग्लैमर वर्ल्ड में जितनी दौलत और शोहरत कमाई, आखिरी वक्त में वो उतनी ही बेबस और मजबूर हो गई थी। अभिनेत्री के अंतिम समय में उनकी खोज खबर लेने वाला कोई नहीं था। परवीन बॉबी का शव उनके जुहू स्थित घर में सड़ी गली अवस्था में मिला था। निधन के बाद परवीन बॉबी की बॉडी उनके अपार्टमेंट में कई दिनों तक पड़ी हुई थी। जब उनके पड़ोसियों को शक हुआ और कमरे से बदबू आने लगी, तब उन्होंने पुलिस को इतला दी। पुलिस पहुंची और घर का दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। इस स्थिति में जब पुलिस दरवाज़ा तोड़कर अंदर गई तो बिस्तर पर परवीन बॉबी की लाश पड़ी हुई थी। इस नज़ारे को देखकर हर किसी के होश उड़ गए। गुजरे जमाने की खूबसूरत और ग्लैमर दीवा परवीन बॉबी बिस्तर पर पड़ी हुई थी और उनकी लाश सड़ रही थी। यहाँ तक कि उनको पहचान पाना भी मुश्किल हो रहा था। परवीन बॉबी को पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अनुसार अभिनेत्री की मृत्यु उनकी बॉडी मिलने के तिहत्तर घंटे यानी तीन दिन पहले हो चुकी थी। यहाँ तक कि उनके बॉडी में खाने के ट्रेस भी नहीं मिले। परवीन बॉबी निधन से पहले कई दिनों तक भूखी थी, लेकिन उनके शरीर में अल्कोहल मिला था। परवीन बॉबी के जाने के बाद उनके अंतिम संस्कार के लिए भी उनका कोई रिश्तेदार, कोई अपना नहीं आया। पोस्टमार्टम के दो दिनों तक उनकी बॉडी अस्पताल में पड़ी रही। फिर फिल्म मेकर महेश भट्ट उनकी बॉडी लेने अस्पताल पहुंचे और उन्होंने ही अभिनेत्री के अंतिम संस्कार का बंदोबस्त किया। दोस्तों, आपको बॉलीवुड की ग्लैमरस एक्टर परवीन बॉबी का वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही मनोरंजन वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।